तो जैने दोस्तों मैं सागत कताब को दुबारा मेरे इस यूटी चैनल पर तो आज हम तीसरी नदी के बारें पढ़ेंगे मतलब ट्रिब्यूट्री ऑफ इंदस जो कि थर्ड ट्रिब्यूट्री जो है वह चिनाम नदी ठीक है और हमें पतना है चिनाम ड्रिवर जो है यह रud mau त्रिब्यूट्री है कि लॉंग Hurricane Winter है कि अलॉग ट्रिब्यूट्री है तो पेसे अब जात अखेगा के इसमें हर बार कोई से निकलता था बट है भी जो मैंने आपको previous video बिड़ा है हरब कोई lake होता था ठेक है पर इसमें क्या होता है यह दो streams होती है नदी मलब की जो नदी जो छोटी नदिया होती है इन दोनों stream एक point पे मिलती है इस point पे उसके बाद यहां के बाद आगे बढ़ती है बढ़ती है और चलती जाती है और यह कि नदी का रूप ले लेती है ठीक है तो यह जो है यह एक जो जगह है इस जगह को हम बोलते हैं बारा लाचा पास बारा लाचा पास यह जो पॉइंट है इस पॉइंट से यह इंडिया में एंटर कर लेती है और इस पॉइंट को यह जो जगह उसको बोलते हैं टांडी मनलब तांडी जो कहां पर हिमाचर परदेश में है हमारा हिमाचर परदेश तांडी में केलांग नामक जगह पर है तांडी केलांग नामक जगह पर यह हमारा यह इंडिया में एंटर करता है और एक जगह है यहां पर माली जैप्रॉक्स यहां पर इसको हम बोलते हैं किस तव और ये जो टो स्ट्रीम से ये। श्ट्रीम का नाम है चन्दर केinstr exploration का नाम है भागा और ये दोनों मिल के नदीब नाते हैं तो कि को सबकें चंद्र भागा चंद्र भागा के नाम से जाना जाता है और ये जो हमारा जगह है किस तो बारा इसके बाद से ये चिनाब नदी के नाम से जानी जाती है और इससे पहले ये किस्तवारा के नाम से जाना जाता है उसके बाद ये चो हमारा है यहाँ पे एक और नदी की स्ट्रीम आके जूटती है इसको बहुते तवी नदी थेके बस इतना ही है उसके बाद ये समें हमारी सत्लज नदी मिल जाती है और सत्लज नदी हो गया यहां से हमारी इंदज इसमें मिलती है भस ये है हमारा कुमिलाग के चेञिडी के बाते लते बाते हैं बज इतना ही यात करना होता है चेडील नदी में और कुछ एक्स्टा पॉइंट एक्स्टा तो इसमें कुछ भी नहीं है बस एक पॉइंट इसकी लेंथ है इसकी लेंथ कितनी है कुल लेंथ इसकी लंबाई जो है 1180 किलमेटर है बस इतना ही हमारा चे नाम जा दी सो थैंक फर वचिंग मैं वीडियो इन मैं नेक्स वीडियो वित रावी इन ब्यास दू के मारा चौथा वीडियो थैंक फर वचिंग एंट टेक केर